नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI foundation classes में। तो आप सभी को पता है आईटीआई एग्जाम्स और आईटीआई जॉब से रिलेटेड सभी यूज़फुल अपडेट्स के साथ साथ आईटीआई एग्जाम्स की शानदार तैयारी के लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के यूज़फुल वीडियोस रेगुलर इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप सभी तक पहुंचाता रहता हूं। तो दोस्तों, यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आईटीआई से रिलेटेड सभी यूजफुल अपडेट्स रेगुलर आप सभी तक पहुंचती रहें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ऑलरेडी देखिए आईटीआई सीबीटी एग्जाम्स की तैयारी के लिए Employability Skills 1st Year के दो चैप्टर्स जो है मैंने करवा दिए हैं। आज की इस वीडियो में जो है ITI employability skills 1st Year का ये थर्ड चैप्टर है जिसका नाम है 21वीं सदी में Professional बनना। 21वीं सदी में Professional बनना और इसके जो है top multiple choice questions, most important multiple choice question जो डायरेक्टली आपके iticbtexam में आपसे पूछे जाते हैं, वो क्वेश्चन आंसर जो है यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है अपना, विनिर्माण दुनिया में खालिस्तान के साथ के बदलाव हुए हैं, किसके साथ? हरित क्रांति, दूध क्रांति, औद्योगिक क्रांति। दोस्तों विनिर्माण मतलब मैन्युफैक्चरिंग वर्ल्ड, मैन्युफैक्चरिंग वर्ल्ड जो है उसमें किसके साथ चेंजेस हुए हैं, किसके साथ बदलाव हुए हैं? तो दोस्तों इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, औद्योगिक क्रांति के साथ साथ जो है विनिर्माण मैन्युफैक्चरिंग वर्ल्ड में चेंजेस हुए हैं। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, प्रौद्योगिकी और डेवलपमेंट के कारण विनिर्माण की प्रक्रिया बदल गई है। दोस्तों क्वेश्चन है, प्रौद्योगिकी और डेवलपमेंट के कारण विनिर्माण की प्रक्रिया बदल गई है। किसके development? Scientific development, scientific technology and scientific development. Option B इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास के लिए कौशल का नियमित मूल्यांकन आवश्यक है। कौन से विकास के लिए कौशल का नियमित मूल्यांकन आवश्यक है? कैरियर, आजीविका, आजीविका के विकास के लिए। दोस्तों आपका जो सैलरी है, आपकी लाइफ में जो प्रोग्रेस है, जो सक्सेस है, उसके विकास के लिए कौशल का नियमित मूल्यांकन। मतलब जैसे मान लो सपोज दैट कि आप स्टूडेंट हो, ठीक है, आपको आपका करियर अच्छा बनाना है तो आपका जो नॉलेज है उसका नियमित मूल्यांकन होना जरूरी है। आपके मंथली टेस्ट होते हैं, ईयरली एग्जाम होते हैं, ठीक है, कंपटीशन टेस्ट होते हैं, तो वो सब क्या है, मूल्यांकन ही है। और किस लिए मूल्यांकन हो रहा है? आपके करियर, आपकी आजीविका के लिए इन सब चीज़ों का मूल्यांकन होता है। तो आप लोगों के जो भी टेस्ट होते हैं, जो भी चीज़ें हैं लाइफ के अंदर टेस्ट से रिलेटेड, उन सब के अंदर आप लोग बढ़ चढ़ कर भाग लें ताकि आपकी आजीविका मतलब आपका करियर जो है वो आपका प्रोग्रेस कर सके, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नीतू के पास उत्कृष्ट कहानी है जो कौशल बता रही है कि यह किस प्रकार की बुद्धिमत्ता है, किस प्रकार की है दोस्तों, इसको बोलते हैं हम लॉजिक स्मार्ट, तर्क स्मार्ट। क्या बोलते हैं? तर्क स्मार्ट। स्टोरी है मतलब तर्क स्मार्ट है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
स्वराज इंटरनेट आधारित डेटा प्रविष्टियां नौकरियों की तलाश में है, उससे सबसे महत्वपूर्ण कौशल कौन सा चाहिए? कौन सा चाहिए दोस्तों? बुनियादी कंप्यूटर स्किल। देखो यार समझना, इंटरनेट से रिलेटेड वो नौकरियों की तलाश कर रहा है तो बेसिक कंप्यूटर स्किल जो है उसके अंदर होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा व्यक्तिगत का इस व्यक्तित्व का हिस्सा नहीं है? व्यक्तित्व का कौन सा हिस्सा नहीं है? स्ट्रेंथ बिल्कुल व्यक्तित्व का हिस्सा है, कमजोरियां यह भी व्यक्तित्व का हिस्सा है, बिलीफ्स मान्यताएं यह भी व्यक्तित्व का हिस्सा है, स्किन कलर कोई व्यक्तित्व का हिस्सा नहीं है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ऐसी चीजें जो एक करने में अच्छी है, ऐसी चीजें जो एक करने में, क्या करने में, things that one is good at doing are, good जो है वो है एबिलिटीज। क्या है दोस्तों? एबिलिटीज, क्षमताएं, क्षमताएं उनको अच्छी बोलेंगे, क्षमताएं, ठीक है, एबिलिटीज, योग्यताएं, क्षमताएं, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कुछ अच्छी तरह से करने में असमर्थता किसी की, असमर्थता मतलब कमजोरी, वीकनेस कहलाएगा यार ये तो, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। कुछ अच्छी तरह से करने में असमर्थ है, असमर्थ, असमर्थ मतलब उसकी क्या है, वीकनेस है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मीना अपने खाली समय में संगीत सीखना पसंद करती है, यह सुधार करने के लिए उसके खाली स्थान में से एक है। खाली समय में संगीत, यार देखो इसको बोलते हैं इंटरेस्ट, रुचियां। खाली समय में, खाली समय में भी वो क्या कर रही है, संगीत सीखना पसंद करती है, तो वो उसका इंटरेस्ट कहलाएगा दोस्तों। अपने जैसे निठल्ले लोग क्या करते हैं, खाली समय को बर्बाद करते हैं, जबकि यहाँ पे क्या है, खाली समय में संगीत सीख रही है वो। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एम एस एक्सेल में बाइजो अच्छा नहीं है, अपनी कड़ी मेहनत के साथ वह कमजोरियों को दूर करना चाहता है, उससे क्या करना चाहिए दोस्तों? यार देखो समझना, अपनी कमजोरियों को दूर करना चाहता है, उन्हें खालिस्तान में बदल देता है। किसमें? कमजोरियां को दूर करेगा तो वो किसमें बदल जाएगी? ताकत में, स्ट्रेंथ में। ऑप्शन डी आएगा इसका करेक्ट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जिस तरह से हम बातचीत करते हैं, प्रबंधन करते हैं, अपने बाहरी वातावरण के साथ व्यवहार करते हैं, उन्हें खालिस्तान स्किल के रूप में जाना जाता है। जिस तरह से हम बातचीत करते हैं, ये सब चीज़ें दोस्तों अपनी बिहेवियरल स्किल्स कहलाती है। क्या कहलाती है? बाहरी वातावरण के साथ व्यवहार, बाहरी वातावरण के साथ व्यवहार, बिहेवियरल व्यवहार स्किल्स, व्यवहार स्किल कहलाती है। बाहरी वातावरण के साथ जो व्यवहार है अपना, जैसे हम, जैसे मान लो मेरा है, ठीक है, मैं सभी के साथ अच्छा व्यवहार, मधुर व्यवहार, ठीक है, मान सम्मान का व्यवहार, तो वो सब बिहेवियरल स्किल्स में आता है व्यवहार।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहार कौशल में से एक है जो काम को कुशलता से व्यवस्थित करने और समय पर इसे पूरा करने के लिए, उसे बोलते हैं दोस्तों टाइम मैनेजमेंट। समय पे पूरा कर रहा है, समय पर पूरा, समय पर इसे पूरा कर रहा है, उसे बोलते हैं टाइम मैनेजमेंट। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जिस तरह से हम समस्या का प्रबंधन हल करते हैं उसे खालिस्तान कहा जाता है। इसको बोलते हैं दोस्तों कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन। कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन, समस्या का समाधान करने वाला, हर समस्या का प्रबंधन, समस्या का हल करना, उसे बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन। क्या बोलते हैं दोस्तों? कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रेहाना को अपनी प्रोजेक्ट के साथ एक समस्या का सामना करना पड़ा। अपनी प्रोजेक्ट के साथ एक समस्या का सामना करना पड़ा। वह सही रवैये के साथ एक समस्या से निपट रही है, इसे क्या कहेंगे? देखो समझना दोस्तों, समस्या के साथ निपट रही है, समस्या से निपट रही है सही रवैये के साथ, सही रवैये के साथ, तो इसे बोलते हैं पॉजिटिव एटीट्यूड। क्या बोलते हैं दोस्तों? पॉजिटिव एटीट्यूड। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अल्पन सुबह योग करता है, वह खुद को प्रेरित करने के लिए यूट्यूब कक्षाओं का अनुसरण करता है। यह खालिस्तान का एक उदाहरण है। किसका उदाहरण है? देखो समझना, सुबह योग करता है, योग योग करता है खुद को प्रेरित करने के लिए, खुद को प्रेरित करने के लिए। ये टाइम मैनेजमेंट नहीं आएगा भाई, डिसीजन मेकिंग नहीं आएगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं आएगा। खुद को प्रेरित करने के लिए यूट्यूब, मोटिवेट करने के लिए, इसे बोलते हैं सेल्फ मोटिवेशन। क्या बोलते हैं दोस्तों? सेल्फ मोटिवेशन। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक, एक समस्या को हल करने के लिए सोचने का एक तरीका है क्रिटिकल थिंकिंग, महत्वपूर्ण सोच बोलते हैं। कोई भी आपकी जो थिंकिंग प्रोसेस है वो थोड़ा क्रिटिकल होना चाहिए किसी भी समस्या को सॉल्व करने के लिए। नॉर्मली आप किसी समस्या को सॉल्व नहीं कर सकते, बट थोड़ा सा माइंड यूज करके क्रिटिकल थिंकिंग का प्रोसेस अपना कर जो है आप लोग किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ सकते हो। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दो या दो से अधिक विकल्पों के बीच चयन को प्रक्रिया के रूप में जाना जाता है, इसको बोलते हैं दोस्तों निर्णय, डिसीजन मेकिंग। ठीक है, दो या दो से अधिक विकल्प आपके पास में, उनमें से किसी एक का चुनाव करना है, इसे मैन्युफैक्चरिंग कहेंगे क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं कहेंगे। वैज्ञानिक कहेंगे? नहीं। टेक्निकल कहेंगे? नहीं। इसे कहेंगे निर्णय लेना, डिसीजन मेकिंग। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कौन निर्णय लेने का हिस्सा नहीं है? निर्णय लेने का, समस्या को पहचाने, ये तो निर्णय लेना ही है। विकल्प उत्पन्न करें, ये भी सही है। कार्यान्वयन करें, ये भी सही है। हाँ, कौन सा हिस्सा नहीं है निर्णय लेने का? परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस ये यार निर्णय लेने के अंदर कहाँ आएगा? ठीक है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नहीं है, हिस्सा नहीं है, ये नहीं है, बाकी तीनों तो इससे हैं। ठीक है, चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
मनु किसी भी निर्णय को करने से पहले एक समस्या के बारे में सोचता है। मनु किसी भी निर्णय को करने से पहले एक समस्या के बारे में सोचता है। यह एक उदाहरण है। समस्या के बारे में सोचता है दोस्तों, इसको क्या कहेंगे? क्रिटिकल थिंकिंग। समस्या के बारे में सोच रहा है, इसको बोलेंगे क्रिटिकल थिंकिंग। समस्या के बारे में इसको बोलेंगे क्रिटिकल थिंकिंग। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। टाइम मैनेजमेंट तो आएगा ही नहीं, तर्कसंगत सोच ये भी नहीं आएगा, सेल्फ मोटिवेशन का तो लेना देना ही नहीं है यहाँ पे, तो इसको बोलेंगे हम क्रिटिकल थिंकिंग। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। रेवती को अपने शहर में से नौकरियों की पेशकश मिली। उन्हें पेशेवर विपक्षों की सूचीबद्ध करने के बाद प्रस्ताव को अस्वीकार करने का प्रयास किया। उसने कौन सी प्रक्रिया का अनुपालन किया दोस्तों? यार देखो, उसको नौकरी तो मिली लेकिन उसने अस्वीकार कर दिया, उसने निर्णय लिया। क्या लिया? निर्णय लिया। डिसीजन मेकिंग आएगा इसका राइट आंसर, ठीक है, डिसीजन मेकिंग ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। समय प्रबंधन के फायदे। समय प्रबंधन के तो यार समय पर पूरा कार्य होगा, बिल्कुल सही है। दैनिक लक्ष्यों को प्राप्त करें, बिल्कुल सही है। तनाव को कम करें, ये भी सही है। ये सब तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा समय प्रबंधन काम पर खालिस्तान में सुधार करने में मदद करता है। काम पर प्रदर्शन में सुधार करेगा भाई। देखो यार, टाइम मैनेजमेंट अगर सही है ना तो आपका काम बहुत बढ़िया होगा। और अगर आपका टाइम मैनेजमेंट ही बेकार है तो आपका काम जो है उसमें परफॉर्मेंस बेकार रहेगी आपकी, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर टाइम मैनेजमेंट, समय प्रबंधन है तो फिर आप लोगों का प्रदर्शन जो है, परफॉर्मेंस उसमें क्या होगा, सुधार होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। काम के समय के ब्लॉक को खालिस्तान तकनीक कहा जाता है। काम के समय के ब्लॉक को खालिस्तान तकनीक कहा जाता है। काम के समय के ब्लॉक को कौन सी तकनीक कहेंगे दोस्तों? ऑप्शन दे रखा है यहाँ पे डोरो, ऑप्शन बी है पोमो, ऑप्शन सी है पोमोडोरो और ऑप्शन डी है डोमो। तो देखो यार, ये काफ़ी थोड़ा सा अलग लैंग्वेज से लिया गया शब्द है। काम के समय के ब्लॉक को, the block of work time, work time जो है उसी को आपने ब्लॉक कर लिया, इसको हम जो है पोमोडोरो कहते हैं, ठीक है। ये अदर कंट्री की लैंग्वेज के अंतर्गत है, ठीक है। जापानीज टेक्निक होती है उसके अकॉर्डिंग है ये, तो इसको हम बोलते हैं पोमोडोरो। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राहिम ने अपने लंच ब्रेक के दौरान एमएस ऑफिस सीखे। यह एक है टाइम मैनेजमेंट है दोस्तों। लंच के दौरान उसने क्या सीख लिया भाई? उसने सीख लिया एमएस ऑफिस लंच के दौरान। यहाँ तो सीखने के दौरान ही नहीं सीखते, समझ रहे हो बात को। और यहाँ पे रहीम ने लंच के दौरान सीख लिया, तो इसको बोलते हैं टाइम मैनेजमेंट। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भानु 25 मिनट का कार्य योजनाकार बनाता है और अवरुद्ध समय में कभी भी विचलित नहीं होता।
यह किस विधि का पालन करती है? दोस्तों अभी आया था यार, इस विधि को बोलते हैं पोमोडोरो। टाइम को बिल्कुल ब्लॉक कर लेना, ठीक है, कि हाँ यार 25 मिनट ये काम करना है तो करना ही है, कुछ भी हो जाए चाहे इसे, टाइम को ब्लॉक करके काम करना, ठीक है। 8 घंटे पढ़ाई करनी है तो करनी है, 3 घंटे लगातार पढ़ाई करनी है तो करनी है, 3 घंटे लगातार पढ़ाई करनी है तो करनी ही है, कहीं से विचलित नहीं होंगे, चाहे से आपकी गर्लफ्रेंड का कॉल ही क्यों ना आ रहा हो, समझ रहे हो बात को। तो इसको बोलते हैं पोमोडोरो। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी समस्या का समाधान खोजना, यार ये तो अभी देखो काफ़ी बार अपन पढ़ चुके, समस्या का समाधान खोजना मतलब समस्या को सुलझाना, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्न में से कौन सा समस्या समाधान समाधान में एक कदम नहीं है? समस्या समाधान में आई थिंक कि इसका भी आंसर आप लोग आसानी से दे पाओगे। समस्या को पहचानो, ये तो कदम है, ठीक। समस्याओं को भागों में विभाजित करो, ये भी कदम है। समस्या को खोजें, ये भी कदम है। हाँ, सेट टाइमर, ये कदम नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यदि कोई समस्याओं का समाधान खोजने में सक्षम है तो एक खाली स्थान पर बेहतर होगा। समस्या खोजने में तो सम, समस्या सुलझाने में वो बेहतर होगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सोनी लैपटॉप पर डाउनलोड समस्या को ठीक करने की कोशिश कर रही है, वह पहले प्रयास में सफल नहीं हुई, वह क्या करें? दूसरे तरीके से आजमाएं। यार देखो पहले प्रयास में आ, सफल नहीं हुई तो वो क्या करेगी, दूसरे तरीके से उसको आजमाना पड़ेगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। स्टीव की माँ ने उन्हें बताया कि मिक्सर ग्राइंडर काम नहीं कर रहा है। समस्या को हल करने के लिए उसका पहला कदम क्या होना चाहिए? समस्या को हल करने के लिए पहला कदम होता है समस्या को पहचानना। पहला कदम क्या होता है दोस्तों? समस्या को पहचानना। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ी मात्रा में पर्यावरण के लिए हानिकारक धुएं, गैस, रसायनों के अलावा खालिस्तान को क्या कहेंगे? यार ये तो आप सभी को पता है यार, वा, वातावरण में है तो इसको बोलेंगे पॉल्यूशन। क्या कहेंगे? पॉल्यूशन। पॉल्यूशन है भाई, क्या है? पॉल्यूशन, ठीक है। नेक्स्ट देखो, खेती और आवास के उद्देश्य के लिए पेड़ों को काटना वनों की कटाई कहलाएगा। डिफोरेस्टेशन इसे इंग्लिश में बोलते हैं, वनों की कटाई। पेड़ों को काटना, पेड़ों को काटना वनों की कटाई, पेड़ों को काटना वनों की कटाई, पेड़ों को काटना वनों की कटाई, ठीक है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पानी में रसायन अपशिष्ट प्लास्टिक को जारी करना कहलाता है। यार देखो पानी के अंदर रसायन छोड़ देना, ये सब जल प्रदूषण के अंतर्गत आएंगे। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। पानी में रसायन अपशिष्ट प्लास्टिक, रसायन अपशिष्ट प्लास्टिक को जारी करना मतलब छोड़ देना, पानी के अंदर डाल देना, मिला देना, वो सब जल प्रदूषण कहलाता है दोस्तों। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैज्ञानिक हमें चेतावनी दे रहे हैं कि पृथ्वी के तापमान में वृद्धि खालिस्तान का कारण बनती है।
गर्मी, ये ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, वैश्विक उष्णन, पूरे विश्व का टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो ये जो है इसका कारण बनती है जो भी पृथ्वी का तापमान, मतलब ग्लोबल वार्मिंग। सभी को पता है, स्कूलिंग में भी आपने बहुत पढ़ा होगा। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन, श्याम प्लास्टिक और रासायनिक उर्वरक का उपयोग से बचता है, वह खालिस्तान का अनुसरण कर रहा है। किसका अनुसरण कर रहा है? बच रहा है यार, देखो ग्रीन जी, जीवन शैली का अनुसरण कर रहा है वो, ठीक है, प्लास्टिक का यूज नहीं कर रहा, रासायनिक उर्वरक का यूज नहीं कर रहा, तो ग्रीन जीवन शैली वो अपना रहा है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये जो है थर्ड चैप्टर के सभी मोस्ट इंपोर्टेंट जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे नेक्स्ट वीडियो के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, बढ़िया से पढ़ते रहिए, शानदार ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करते रहिए, मन लगाकर मेहनत कीजिए, जी जान लगाकर मेहनत कीजिए, ताकि सफलता आपके कदम चूमे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।